Hello darlings and hello all the beautiful people. जिन लोगों ने कल मुझे इतना सारा प्यार दिया कल वाले वीडियो पे, मुझे बिल्कुल भी एक्सपेक्टेड नहीं था कि मतलब मैं आप लोगों से बोलूँगा गेट वेल सून लिखने के लिए, और आप सभी ने मुझे पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया और मेरे बारे में इतना सोचा, उन सब के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का और मेरी तरफ से ढेर सारा प्यार। तो चलो इस बार मैं आप लोगों से पूछता हूँ कि आप लोग सब कैसे हो, तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आप लोग कैसे हो। और मैं फिर से आ गया हूँ LIVING ALONE DIARIES लेके, another part another day in my life. वैसे आज तो अजीब ही हो गया, एंड अजीब भी नहीं, बहुत ज़्यादा ही अजीब हो गया, क्योंकि मैं आज दोपहर तीन बजे के आसपास उठा हूँ। This is so strange but it's okay. जब नाइट शिफ्ट लगती है तो इंसान दिन दिन भर सोता है, बट मैं दिन भर तो नहीं सोता, खुद ही सारा काम करना होता है, खुद ही सारी चीज़ें मैनेज करनी होती है। I have no one to share things. तो अब मैं सुबह उठ तो गया और उठने के बाद सबसे पहले मैंने बिस्तर बनाया एंड सबसे पहले पानी गर्म होने रख दिया, क्योंकि सर्दी का टाइम आ चुका है। वैसे तो मैं नॉर्मल पानी से नहा सकता हूँ, बट मेरे घर में इतने टाइम पे नॉर्मल पानी नहीं आता है, और जो टेरेस पे पानी रखा होता है वो तीन तीन चार चार दिन पुराना होता है, तो वो काफ़ी ठंडा होता है। बाय the way, बहुत दिनों बाद आज मेरा फ़ोन में म्यूज़िक सुनने का दिन हुआ है, या फिर दिल हुआ है, तो फिर मैंने साइड में म्यूज़िक प्ले कर दिया एंड रात का दूध रखा हुआ था, मैंने उसको बॉईल किया और थोड़ी सी सब्ज़ी रखी हुई थी, क्योंकि अब मैं तीन बजे उठा हूँ, ना ही ये ब्रेकफास्ट का टाइम है, ना ही ये लंच का टाइम है एंड ना ही ये अर्ली डिनर का टाइम है। तो थोड़े से लेफ्ट ओवर राइस था, सबसे पहले मैंने चाय बनाई। मैंने सोचा मैं जो भी है मेरे पास मैं सब कुछ मिक्स करके खा लूँगा, टी, सब्ज़ी, चावल and all. But first of all ढेर सारा पानी, बिकॉज़ पानी पीते रहना चाहिए। सर्दियों में तो बहुत ज़्यादा नीड होती है पानी की, तो आप लोग अपने आप को हाइड्रेट रखो, वरना आपकी बॉडी ड्राई ड्राई फील होगी, लिप्स ड्राई ड्राई फील होंगे। मेरे तो लिप्स अभी बहुत ज़्यादा ड्राई हो गए थे, लिप बाम लगा लगा के ठीक किया है। और यहाँ पे मैं गर्म कर रहा हूँ चावल जो लेफ्ट ओवर था। हाँ, मुझे इसको गर्म ही करना पड़ा बिकॉज़ थोड़ा सा हार्ड हो जाता है वो, अगर ठंडे हो जाते हैं फिर वो गर्म होते ही सॉफ्ट हो जाते हैं। तो कभी भी आपको सर्दी में चावल खाना पड़े तो अक्सर गर्म करके ही खा लेना, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है गर्म करने में, आपकी हेल्थ के लिए भी अच्छा रहेगा। चाय मेरी बन चुकी है, मैंने उसको कप में निकाल लिया है और जितनी भी थोड़ी सी सब्ज़ी थी मैंने उसी में चावल को मिक्स कर लिया भगोने में ही। और हाँ, मैं चलते फिरते खड़े होकर इधर उधर बस घूमते घामते खाना खा रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं कटोरे में खाना खा रहा हूँ गाइज़। हाँ, ऐसा होता है भाई, ये अकेले रहने लोग वाले लोगों की लाइफ होती है। और ये देखो मेरा दिल, आप सबके लिए प्यार मेरी तरफ से। <laughs> मेरा ये दिल वाला बिस्किट फेवरेट है, काफ़ी अच्छा लगता है, प्यारी सी इसकी शेप है, प्यारा सा इसका टेस्ट है, वो काफ़ी अच्छा लगता है। फिर मैंने हाथों से ही खाना खा लिया और खाना खाने के बाद अपने हाथों को वॉश करके मैं चला गया घर में सफाई करने के लिए, झाड़ू लगाने के लिए।
एंड पहले मैं झाड़ू ही लगाऊँगा क्योंकि जो है किचन अगर मैं पहले साफ़ कर देता हूँ तो झाड़ू लगाने के बाद जो भी डस्ट उड़ेगी वो किचन पर बैठ जाएगी, वो मैं नहीं चाहता। इसलिए मैं सबसे पहले झाड़ू लगाता हूँ, देन मैं किचन साफ़ करता हूँ। और किचन वैसे तो मैं यूज़ कर नहीं रहा हूँ क्योंकि खाना मैं ज़्यादा बना नहीं रहा हूँ, ज़्यादातर बचा हुआ ही खाना खा रहा हूँ मैं। और वैसे तो गंदा हुआ नहीं है इसमें कुछ भी, बट हाँ धूल मिट्टी इस पर भी जम जाती है। और ये जो चाय फैल गई थी तो मैंने उसको क्लीन किया है, पूरा प्लेटफॉर्म को मैंने अच्छे से साफ़ किया एंड देन मैंने ढेर सारे बर्तन धोए। यार बर्तन भी मतलब यार अकेला हूँ, खाना कुछ बनाया नहीं है फिर भी बर्तन हो जाते हैं, पता नहीं ये बर्तन कब ख़त्म होंगे सिंक में पड़े हुए। खैर मैंने वाइपर लगा दिया किचन में और आज मैंने पोछा नहीं लगाया है because I am on my periods, तो पोछा लगाने में ज़्यादा प्रॉब्लम होती है मुझे इन विंटर स्पेशली, तो फिर मैं नहीं लगाया है। और ये जो फेक प्लांट्स था ये निकल चुका था, ऐसे गिर गया था और मेरे को बिल्कुल टाइम नहीं मिल रहा कि मैं उसको निकाल सकूँ। एंड दिस इज़ माई प्यारी सी बॉडी। <laughs> मैं शावर लेके आ गया था और काफ़ी कोज़ी कोज़ी सा वेदर है तो मैंने कोज़ी कोज़ी से अपने कपड़े पहन लिए। ये मेरा फेवरेट बाथरोब है, मैंने इसको दो साल पहले ख़रीदा था और ये इतना वार्म है, इतना कोज़ी है, काफ़ी सेक्सी लगता है, काफ़ी प्यारा सा इसका कलर है और मैंने उसको वुलन टॉप के ऊपर पहन लिया था। और फिर मैं चला गया कपड़े सुखाने के लिए रस्सी पर, क्योंकि थोड़े से ही कपड़े थे जो मैंने पहने हुए थे, मुझे बस उन्हीं को वॉश करना था एंड उन्हीं को ही सुखाना था। बहुत सारे कपड़े मैं पहन के पहले ही सुखा चुका था। दिस इज़ माई ऑफिस वाली पैंट्स जो भी मैं ऑफिस पहन के जाता हूँ। सनसेट काफ़ी प्यारा हो रहा था। वैसे प्यारा क्या कहूँ इसको, हर जगह इतना ज़्यादा फॉग फॉग है, कुछ भी स्काई क्लियर नहीं है। धूप भी बस तीन चार बजे तक ही रहती है, फिर चली जाती है। अब मैंने जैसे बताया कि मैं उठा ही तीन बजे था तो फिर कपड़े मुझे लेट ही सुखाने पड़े। अंदर सुखा नहीं सकता था क्योंकि इनमें से पानी टपकता रहता और पानी टपकता रहता तो गीला होता रहता। I came to my room और वहाँ पर किया मैंने थोड़ा सा स्किन केयर, जो भी मेरा डेली रिचुअल है। सबसे पहले अपने बालों को ऊपर मैंने इस पर ये क्या बोलते हैं इसको, आई मास्क लगा लिया, बट उससे पहले मैंने मॉइस्चराइज़ कर लिया अपनी स्किन को, अपने लिप्स को। और मैं लगाऊंगा ये charcoal peel off mask because बहुत दिनों से मेरा दिल कर रहा है कि मुझे वाइट हेड्स हो गए हैं जिनको आई वांट टू रिमूव, तो फिर इसको मैंने अप्लाई किया। दिल मेरी लाइफ में तो है नहीं, मैंने सोचा इससे मैं अपने फेस पर ही बना के देखूं, बट ये इतना ज़्यादा मैसी हो गया, बना ही नहीं, because charcoal peel off mask जो होता है वो बहुत ही स्टिकी होता है। और यहाँ पे मैं जादू लग रहा था, हाँ एलियन वाला जादू। तो फिर मैं इसको लगा के थोड़ी देर लेट गया ताकि ये सूख जाए और ये अच्छे से सूख गया था। बट मेरा बिस्तर और मैं इतना कोज़ी कोज़ी हो रहा था कि मुझे बिस्तर छोड़ने का दिल ही नहीं कर रहा था। आधे एक घंटे बाद मैंने इसको रिमूव किया and guys you won't believe, इसको रिमूव करने से मेरे फेस के आधे से ज़्यादा बाल हट चुके थे, जो कि एकदम से मेरी स्किन भी ब्राइट हो गई थी इसको यूज़ करने से। और ये ब्राइटनिंग के लिए ही है, इससे होता भी है। अब जैसे इससे एक ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा हो जाता है जैसे ही इसको रिमूव करते हैं। और ये देखो मैं यहीं पे चेक कर रहा था, वाइट हेड्स बहुत ज़्यादा नहीं निकलते, निकलेंगे अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा जैसे आप अभी शावर लेके आए हो तो तुरंत आपने लगा लिया है तो फेस पे जो है एक नमी है तो उससे निकल जाएगा। बट it's winter time तो बहुत मुश्किल होगा, बहुत ज़्यादा भी नहीं, थोड़ा सा ही मुश्किल होगा। फेस को गीला कर लो और अच्छे से थोड़ा सा देर गीला रखो, फिर उसका पानी वाइप ऑफ करके निकाल लो बस। और यहाँ पे शाम हो चुकी थी तो मैं किचन में आ गया। वैसे काम करते करते ही शाम हो गई, शावर लेते लेते, थोड़ी देर रेस्ट करते हुए। तो मैंने सोचा चलो मैं अपने लिए खाना बना लेता हूँ। खाना जब भी मैं अकेला होता हूँ मेरा ऐसा कुछ खास बनाने का मन नहीं करता कि बस मेरा एक ही सहारा होता है दाल चावल। तो यहाँ पे मैंने दाल बनने के लिए रख दी है और बहुत दिनों से तो मैंने पानी भी नहीं भरा था यार, टंकी मैं चलाता भी नहीं हूँ, पानी वानी भी नहीं भरता हूँ। तो फिर आज मैंने सारे बॉटल्स को निकाला, टंकी ऑन किया और सारे बॉटल्स में पानी भर के वापस अपनी जगह पर रख दिया। मैं अकेला हूँ, बहुत ज़्यादा पानी पीने की मुझे ज़रूरत होती नहीं है, ऐसी नीड भी नहीं है। और किचन में सारे मैं वाइपर लगा के फिर से मैंने एक गिलास पानी पी लिया बिकॉज़ बहुत कम पानी पी पा रहा हूँ। तो जब भी मैं पानी पी रहा हूँ तो एक एक डेढ़ डेढ़ गिलास पानी पी ले रहा हूँ, इससे ज़्यादा नहीं पी रहा हूँ। ऐसे ही शाम को थोड़ा सा क्रेविंग हुई तो मेरे पास एक चॉकलेट भी रखी हुई थी, मैंने सोचा क्यों ना उसी को खा लिया जाए। और इस पे लिखा था सिल्क और एस से मेरा नाम भी आता है और ऐसे सिल्क भी होता है। इसको खाकर मैंने की फटाफट तड़के की तैयारी, जिसके लिए काटा मैंने ढेर सारा लहसुन, नॉट बहुत ढेर सारा, थोड़ा सा काटा बिकॉज़ मुझे लहसुन के तड़के वाली दाल बहुत यमी लगती है। वैसे तो मैं प्याज वगैरह भी डालना पसंद करता हूँ बट मेरा को ना इतना मेहनत करने का दिल हो नहीं रहा था कि मैं प्याज और टमाटर वमाटर डाल के मैं दाल में तड़का लगाऊँ। फिर मैंने सोचा नॉर्मल तड़का लगाता हूँ with some red chilli dry वाली, और फिर मैंने इसमें डाली ढेर सारी हींग और बस दाल की सीटी निकाल के मैंने दाल को भी पलट दिया। और कुकिंग करना मुझे पसंद है, इतना ज़्यादा भी नहीं, बट हाँ मैं चार साल से करता आ रहा हूँ, अपने लिए कुकिंग करता हूँ, मुझे ही बनाना पड़ता है खाना। मैं बाहर से ज़्यादातर प्रीफर नहीं करता हूँ, मतलब मैं करता ही नहीं हूँ बाहर से खाना। हंड्रेड परसेंट में से वन परसेंट कभी ऐसा होता है कि मैं कभी बाहर से मंगा लिया तो मंगा लिया, अदरवाइज़ वो भी नहीं मंगाना पसंद करता हूँ मैं। जब भी ऐसे कुछ खाना बनाने का ना मन करे तो नूडल्स बना लेता हूँ, दलिया बना लेता हूँ या फिर एनीथिंग एल्स, बट बाहर से नहीं मंगाता मैं। फिर मैंने चावल बनने भी रख दिया, कुछ बर्तन धुले रखे थे मैंने उनको वापस से लगा दिया बिकॉज़ चावल बनने में था थोड़ा सा टाइम और मैं लेटना नहीं चाह रहा था। मैंने अपने हाथों पर चेक किया, देखा तो ये जो ब्लेड से कट गए थे तो वो थोड़े थोड़े ठीक होने लग गए थे। मैंने ये ना मेरे दोनों हाथ सेम जगह से ब्लेड से कटा है और मैं क्या ही कहूँ, थोड़ा सा ब्लीडिंग हुई थी, बहुत ज़्यादा भी नहीं हुई थी। और यहाँ पे मैं देखो स्टीम ले रहा हूँ कुकर की सीटी में से। ये स्टीम विंटर्स में बहुत अच्छी लगती है बट समर्स में तो थोड़ी सी भी आग बर्दाश्त होती नहीं है। ऑलरेडी दिल्ली में इतनी ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो कांट टॉलरेट। फिर मैंने ढेर सारा पानी पिया खाना खाने से पहले। और गाइज़ ये हो गई है वीडियो आज के दिन what I eat in a day, because lunch brunch जो भी कह सकते हैं, अर्ली डिनर सब मैंने कर लिया है। और यहाँ पे अरोमा लेते हुए <laughs> कभी कभी थोड़ा सा मेरा ऐसा हो जाता है, मैं अरोमा ले रहा था चावल की, राइस की, और फिर मैंने निकाला अपने लिए खाना।
और मैंने प्लेट में थोड़ी सी चावल और थोड़ा सा दाल निकाल के मैं चला गया रूम में। टीवी देखते हुए मैंने आ, कोई शो डिसाइड किया और फिर मैंने खाना खाया। खाना काफ़ी यमी था। वैसे आज मेरी नाइट शिफ्ट भी है बट सोच रहा हूँ नहीं जाऊँ, बट एक दिन पहले मैं नहीं गया। बट ऐसा नहीं हो सकता कि मैं डेली डेली छुट्टी करूँ, सारी चीज़ें मुझे देखनी है। I have no one as I told you. तो फिर यहाँ पे डिनर फिनिश करने के बाद मैं किचन में वापस आया और थोड़े से बर्तन रखे थे, उनको मैंने वॉश कर दिया तुरंत ही, बिकॉज़ सुबह मैं तीन चार बजे आऊँगा तो फिर मैं तो ये सब देख के परेशान हो जाऊँगा, मैं नहीं धो सकता। और फिर बर्तन धोते धोते मैं बहुत सारी चीज़ें सोच भी रहा था, ओवर थिंकिंग कर रहा था कि मैं क्या पहन के जाऊँगा और आज क्या होगा ऑफिस में, यही सब चीज़ें माइंड में चलती रहती हैं। खैर मैंने अच्छे से हैंड वॉश कर लिया है, अब मैं रेडी होकर ऑफिस चला जाऊँगा और मैं फिर से मिलूँगा आपसे सेम टाइम सेम चैनल। तब तक के लिए tata bye bye and love you. वैसे आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो मेरा चैनल, और हाँ मुझसे इंस्टा पे जुड़ने के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके मेरे लिंक पे टैप करके मुझसे जुड़ सकते हो। Love you.